नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। पैसा पानी की तरह बहकर आएगा, झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दें एक चीज़, पैसा इतना आएगा कि संभाल नहीं पाओगे, माँ लक्ष्मी दौड़ी चली आएंगी। दोस्तों, झाड़ू को साक्षात माँ लक्ष्मी जी का ही रूप कहा जाता है और झाड़ू के प्रयोग को भाग्य से जोड़कर देखा जाता है। आमतौर पर सभी के घरों में झाड़ू पाए जाते हैं। जिस प्रकार से घर में आने वाली गंदगी को आमतौर पर घर में झाड़ू लगा करके बाहर कर दिया जाता है, वहीं पर अगर आप कुछ खास उपाय करते हैं, कुछ खास बातों का ध्यान रखते हैं और कुछ नियमों का पालन करते हैं, तो आप अपने जीवन में आने वाली निर्धनता, गरीबी और दरिद्रता को भी इस झाड़ू के माध्यम से अपने जीवन से बाहर कर सकते हैं, दूर निकाल सकते हैं। माना जाता है कि झाड़ू के कुछ खास और कुछ छोटे-छोटे उपाय करने से ही आपके घर में और आपके जीवन में कभी भी सुख और ऐश्वर्य की कमी नहीं रहती। शास्त्रों में वर्णित है कि जिस घर के कोने-कोने की सफाई होती है, उस घर में सदा ही लक्ष्मी माता का वास रहता है, माँ लक्ष्मी जी वास करती हैं और घर के सभी वास्तु दोष मिट जाते हैं। घर में हमेशा खुशियों से भरा सकारात्मक वातावरण बना रहता है। दोस्तों, वैसे तो झाड़ू लगाने से ढेरों नियम हैं। अगर आप उन सभी बातों का पालन करते हैं तो आपको माँ लक्ष्मी जी की कृपा तो मिलती है, लेकिन किसी भी कारण से अगर आप उन सभी नियमों का पालन नहीं कर पाते तो कोई बात नहीं। आज की इस वीडियो में हम आपको झाड़ू के नीचे एक ऐसी क्या खास चीज़ है जिसे रखने से माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके ऊपर बरसने लगेगी और आपके और उसके बारे में बात करने वाले हैं वह कौन सी चीज़ है, वो कौन सी वस्तु है जिसे अगर आप अपने घर के रात के समय झाड़ू के नीचे दबा करके रख देते हैं तो माता लक्ष्मी जी की ऐसी कृपा बरसती है कि आपके जीवन में धन की कोई कमी नहीं रहती। तो दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं ऐसी महत्वपूर्ण जानकारियाँ तो वीडियो को लाइक कर दें और इसे अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। कमेंट में लिखेगा जय माँ लक्ष्मी जी, आपका स्वागत है हमारे घर में। दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं ऐसी वह क्या वस्तु है, वह कौन सी छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए, वह कौन से नियम है जिन्हें अपना लेना चाहिए, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं वह कौन सी चीज़ है जो आप अपने झाड़ू के नीचे घर में चुपके से रखने चाहिए। दोस्तों, जैसा कि हमको हम सब यानी पहले से ही बताया जाता है कि झाड़ू को माता लक्ष्मी जी का ही प्रतीक माना जाता है। माता लक्ष्मी जी साक्षात रूप से झाड़ू में निवास करती हैं, इसीलिए आपको अपने घर में झाड़ू को विशेष रूप से ध्यान पूर्वक रखना चाहिए, साफ स्वच्छ जगह पर रखना चाहिए। कभी भी खड़ी जगह झाड़ू करके ना रखें और ऐसी जगह पर भी नहीं रखनी चाहिए जहाँ झाड़ू के ऊपर पैर पड़ जाए। इसके अलावा आपको एक बात और बताते हैं दोस्तों, अगर आप तीन झाड़ू एक गुप्त दान करते हैं तो आपके घर में धन यानी धन का लाभ होगा, धन आने से कोई नहीं रोक सकता, धन संपत्ति आएगी। जी हाँ दोस्तों, ये उपाय आपको विशेष रूप से किसी खास संयोग पर करना है, खास त्यौहार पर करना है, जैसे दीपावली, होली, एकादशी, पूर्णमासी, शुक्रवार के दिन करें, वीरवार, ऐसे कुछ खास संयोग होते हैं, ग्रहण के समय वगैरह या पूर्णिमा के समय, अमावस्या के समय, इन पर यह दान करना चाहिए। दान करने के लिए क्या करें कि आप अपने घर से कोई भी नई झाड़ू लेकर ब्रह्म मुहूर्त में मंदिर की सीढ़ियों में रखकर आ जाएं। ये गुप्त दान होना चाहिए, इसके बारे में किसी को पता नहीं होना चाहिए। इस प्रकार से आप इसका दान करें। पुराने समय के लोग ऐसा करते थे कि जब उनको झाड़ू उनका टूट टूट कर गिरने लगता था तो पुरानी झाड़ू हो जाते थे, तो उसे वो अपने घर से हटा देते थे, क्योंकि वह झाड़ू आपके घर में नकारात्मक ऊर्जाओं को और वास्तु दोष को यानी लाता है। तो पुरानी झाड़ू जो टूट टूट कर गिरने लगता है, ज़्यादा पुरानी झाड़ू हो गई है, अगर आप उसका इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपके घर में वास्तु दोष उत्पन्न हो, उत्पन्न होता है। इसलिए कभी भी पुरानी झाड़ू को आप घर में ना रखें। झाड़ू को आप सदैव यानी कि शनिवार के दिन भी खरीद सकते हैं, पूर्णमासी के दिन खरीद सकते हैं, एकादशी के दिन, शुभ दिवस पर, होली दीपावली के दिन, दशहरे के दिन खरीद सकते हैं। दोस्तों, झाड़ू को हमेशा ढक कर रखने की व्यवस्था करें। झाड़ू को कभी भी आप खुले आसमान के नीचे रखने की व्यवस्था ना करें, इस बात का ध्यान रखें। और झाड़ू को कभी भी किचन में ना रखें, इस बात का ध्यान रखें। झाड़ू को अगर आप किचन में रखते हैं तो इससे आपके घर से यानी जो घर की जो गरीबी है वो दूर नहीं होती है, बल्कि बनी रहती है। इसलिए घर से गरीबी दूर करने के लिए झाड़ू को ढक कर रखें, दूसरों की नज़रों से बचा कर रखें और किचन में ना रखें। झाड़ू को आप सदैव यानी कि साफ़ सुथरा करके रखें, क्योंकि इसमें माता लक्ष्मी जी का वास माना जाता है। माँ लक्ष्मी जी का समझकर ही आप इसका मान सम्मान करें। झाड़ू को कभी भी किसी से को मारे ना, जैसे अक्सर लोग क्या करते हैं कि जानवरों को, गाय बिल्लियों को मार देते हैं, तो झाड़ू को ना मारें। झाड़ू को आप हमेशा यानी कि जब नई झाड़ू लेकर आएँ तो आप इसमें पहले थोड़ी सी आप इसमें चावल, अक्षत और हल्दी का टीका कुमकुम को लगा के माँ लक्ष्मी के पास रख दें। फिर इसे अगले दिन आप अपने रसोई घर से शुरुआत करें तो घर में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहती है। घर की में कभी भी धन की कमी नहीं रहती है, घर में माँ लक्ष्मी का वास रहता है। दोस्तों, ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपको झाड़ू के नीचे दबा देनी है? तो देखिए दोस्तों, बता दें कि आप अगर माता लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो आप एक चांदी का सिक्का ले लें, एक चांदी का सिक्का ले लें, उसमें हल्दी का टीका लगा दें और रात्रि को आप सोने से पहले इस सिक्के को माँ लक्ष्मी के पास रख दें। फिर आप इस झाड़ू को भी माता लक्ष्मी के पास रख दें और फिर ले जाकर इस चांदी के सिक्के को, अगर चांदी का सिक्का नहीं है तो एक रुपये का सिक्का ले लें, पाँच रुपये का सिक्का ले लें या फिर दस रुपये का सिक्का ले लें और इसे ले जाकर रात झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दें और अगले दिन सूर्य उदय से पहले इस सिक्के को अपने धन के स्थान पर रख दें। धन कभी खत्म ही नहीं होगा, धन की बरसात होगी।
और सबसे प्रिय वस्तु तो माता लक्ष्मी जी की प्रिय वस्तु है धनिया। अगर आप धनिया भी झाड़ू के नीचे चुपके से दबा देते हैं तो माता लक्ष्मी जी कृपा सदैव बनी रहेगी, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। इतना पैसा आएगा कि संभाल नहीं पाएगा, पैसा पानी की तरह बहकर आएगा। धनिया दबा दें या फिर आप चाहें थोड़े से काली मिर्च दबा दें। काली मिर्च और लाल मिर्च, अगर सात लाल मिर्च और सात काली मिर्च दबा देते हैं तो घर में किसी बाहरी लोगों की बुरी नज़र नहीं लगेगी। बाहरी दोष जो होते, वास्तु दोष या फिर किसी की नेगेटिविटी अगर घर में प्रवेश कर गई है तो वो दूर हो जाती है। घर में सुख समृद्धि का वास रहता है। घर में सदैव यानी कृपा बनी रहती है माँ लक्ष्मी जी की, और धन आने के रास्ते बने रहते हैं, धन आगमन के स्रोत बने रहते हैं। धन कभी खत्म ही नहीं होता। इतना पैसा आता है, पानी की तरह बहकर आता है कि आपको संभालना मुश्किल पड़ जाता है। गाड़ी, वाहन, बंगला सब कुछ मिल जाता है। आप झाड़ू के नीचे आप क्या करें कि आप अगर आपको कमल गट्टे का बीज मिल जाए, कमल गट्टे का बीज भी बहुत प्रिय है, ये माता लक्ष्मी को आकर्षित करता है, धन खींचता है। या फिर आपको अगर कुछ नहीं है तो आप तुलसी के कुछ पत्ते ही आप झाड़ू के नीचे रख दें, लेकिन तुलसी के पत्ते तोड़े ना, आप पेड़ के नीचे गिरे पड़े हैं उन्हें ही लाकर आप रख दें तो इससे भी लाभ होगा। या फिर आपको अगर गोमती चक्र या कौड़ी मिल जाए तो ये भी झाड़ू के नीचे रख दें तो माता लक्ष्मी उतनी ही प्रसन्न होती हैं और माँ लक्ष्मी कृपा सदैव आपके घर में बनी रहती है। धन संपत्ति ऐश्वर्य सब कुछ में लाभ होता है, अनेक जगहों से आपको लाभ होता है, कभी भी धन की कमी महसूस नहीं होती है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा ज़रूर, दोस्तों को भी शेयर करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा और कमेंट में लिखेगा माँ लक्ष्मी जी आपका स्वागत है हमारे घर में। जय माँ लक्ष्मी।